हेलो फ्रेंड्स, बीएससी की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। My name is Ashish giri और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B.Sc 3rd year Zoology का फर्स्ट सेमेस्टर है Applied and Economic Zoology. दोस्तों इस सेमेस्टर के अंदर फर्स्ट यूनिट है पैरासाइटोलॉजी, जिसके अंदर आप थ्री एनिमल्स की लाइफ साइकिल के बारे में स्टडी करते हैं। फर्स्ट है ट्रिपेनोसोमा, सेकंड है जिरार्डिया लैम्ब्लिया और थर्ड है Wuchereria bancrofti. तो जिरार्डिया लैम्ब्लिया और ट्रिपेनोसोमा की लाइफ साइकिल को ऑलरेडी मैं दो वीडियोस के अंदर कंप्लीट कर चुका हूं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से प्लेलिस्ट भी मिल जाएगा। आज की इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे Wuchereria bancrofti के लाइफ साइकिल के बारे में। Wuchereria से रिलेटेड जितने भी टॉपिक हैं वो सब के सब इसी वीडियो के अंदर कंप्लीट होंगे, यानी कि इसके अलावा कोई अलग Wuchereria के ऊपर वीडियो नहीं बनाया जाएगा। तो इस वीडियो के अंदर आप देख करके कॉन्सेप्ट को अच्छे से क्लियर कर सकते हैं। इसके बाद यदि आप नोट्स चाहते हैं तो नोट्स मैं Bio Book Tag एप्लीकेशन पर पैरासाइटोलॉजी के ऑलरेडी कवर कर चुका हूं और आगे भी जितने भी मैं वीडियोस बनाता रहूंगा, जितने भी टॉपिक्स मैं कवर करता रहूंगा, उन सभी के नोट्स आपको Bio Book Tag एप्लीकेशन पर प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों आप हमारे Telegram channel से भी जुड़ सकते हैं। हमारे Telegram channel का नेम है Bio Book Tag. आप वहां जा, जा करके हमारे Telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको बीएससी एमएससी से रिलेटेड जो नोटिफिकेशन होती है उनको मैं देता रहता हूं, साथ में आपको नोट्स भी प्रोवाइड करता हूं। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स हेडिंग डाल लीजिए Wuchereria bancrofti. आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Wuchereria bancrofti के सिस्टमेटिक पोजीशन के बारे में। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स के बारे में, इसके जियोग्राफिक डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, यानी कि वर्ल्ड में कहाँ कहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, कहाँ कहाँ पर पाया जाता है। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसकी male and female adult body की स्ट्रक्चर के बारे में और इसकी लार्वा के स्ट्रक्चर और जनरल कैरेक्टर्स के बारे में। फाइनली हम टॉपिक कवर करेंगे इसकी लाइफ साइकिल के बारे में, यानी कि दोस्तों Wuchereria से रिलेटेड हम सभी टॉपिक कवर करेंगे इस वीडियो के अंदर। और साथ में आपको ध्यान रखना है जितने ऐसे कॉलेज हैं या यूनिवर्सिटीज़ हैं जहां पर एमसीक्यूज़ के माध्यम से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, उनको स्पेशली ध्यान रखना है कि टॉपिक को अच्छे से पढ़ना है और साथ में याद भी रखना है, क्योंकि दोस्तों एमसीक्यूज़ को आप तभी सॉल्व करेंगे जब आप इसके जो टॉपिक्स हैं उसको याद रखेंगे। इसके बाद आपको एक पॉइंट और ध्यान रखना है, इसके लाइफ साइकिल से, लाइफ साइकिल से रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इसका जो जनरल फीचर्स हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको उस चीज़ का भी ध्यान रखना है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसका सिस्टमेटिक पोजीशन। सिस्टमेटिक पोजीशन में आप ध्यान से देखें तो इसे फाइलम निमेटोडा के अंदर रखा गया है, इसलिए इसे हम निमेटोड के नाम से भी जानते हैं, राइट। क्लास फेजमिडा के अंदर रखा गया है, फेजमीडिया, एंड ऑर्डर है इसका फाइलेरोइडिया, एंड फैमिली है फाइलेरेडी, एंड जीनस है Wuchereria, एंड स्पीसीज है बैंक्रॉफ्टाई। दोस्तों सबसे पहले ये है इसका सिस्टमेटिक पोजीशन जिसे आप देख सकते हैं। इसके बाद आपको नोट डाउन करना है कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज़ के पर्पज से, और साथ में आपको ध्यान भी रखना है क्योंकि अगर थ्योरेटिकली भी आप इसको एक्सप्लेन करेंगे तो कुछ ऐसे पॉइंट है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है दोस्तों कि Wuchereria bancrofti ये एक एंडोपैरासाइट है। एंडोपैरासाइट क्या होते हैं?
ऐसे पैरासाइट जो किसी बॉडी के अंदर अपने जीवन का व्यापन करते हैं उसे कहा जाता है एंडोपैरासाइट। अब ये बॉडी किसी एनिमल की बॉडी हो सकती है, किसी प्लांट की बॉडी हो सकती है, या किसी भी ऑर्गेनिज्म की बॉडी हो, उसकी ब्लड सेल्स के अंदर या उसके टिश्यूज़ के अंदर या उसके सेल ऑर्गन्स के अंदर अगर कोई भी पैरासाइट के फॉर्म में कोई पैरासाइट पाया जा रहा है तो उसको हम क्या कहेंगे, एंडोपैरासाइट। दूसरा पॉइंट ये है कि Wuchereria bancrofti जो होता है ये एक डाइजेनेटिक पैरासाइट है। डाइजेनेटिक पैरासाइट का क्या मतलब हो गया? ऐसे पैरासाइट जो अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए दो होस्ट की हेल्प लेते हैं उसे कहा जाता है डाइजेनेटिक पैरासाइट। तो Wuchereria bancrofti की लाइफ साइकिल के अंदर कौन से वो दो होस्ट हैं? तो पहला है दोस्तों मच्छर, दूसरा है यहाँ पर ह्यूमन। ठीक है, मेल या फीमेल कोई भी हो सकता है ह्यूमन के अंदर, दोनों को ही इन्फेक्शन कोज करता है ये, तो इसलिए इसे हम कहते हैं डाइजेनेटिक पैरासाइट। अभी मैं जस्ट आपको लाइफ साइकिल जब मैं समझाऊंगा तो बहुत आसानी से आपको इसकी लाइफ साइकिल समझ में आ जाएगी। तीसरा पॉइंट जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये एक सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म शो करता है, लैंगिक द्विरूपता। जैसे कि हमने बीएससी फर्स्ट ईयर के अंदर पढ़ा था नेरिस के बारे में, जस्ट यहाँ पर भी आपको सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म देखने को मिलेगा। यानी मेल और फीमेल बॉडी को आप देखकर ही पहचान सकते हो कि कौन सा मेल है कौन सा फीमेल है, क्योंकि ये एक लैंगिक द्विरूपता प्रदर्शित करता है, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म शो करता है। जनरली आप ध्यान से देखेंगे तो फीमेल बॉडी जो होती है वो बड़ी होती है मेल के कंपैरिजन में, ठीक है। और भी कई सारे ऐसे कैरेक्टर्स हैं, जैसे आप देखेंगे फीमेल, ये जो मेल बॉडी है इसके जो पीछे वाला जो हिस्सा है ये आपको थोड़ा हुक की तरह मुड़ा हुआ दिखाई देगा, जबकि फीमेल बॉडी के अंदर ऐसा नहीं होता। अगर ऐसी कोई कंडीशन जिसमें मेल और फीमेल बॉडी को आप आसानी से पहचान सके देखकर ही कि कौन सा मेल है बॉडी है कौन सी फीमेल बॉडी है, तो इसको कहा जाता है सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म। तो एक चीज़ और कंफर्म हो गया कि इसके एडल्ट फॉर्म के अंदर मेल भी होता है और फीमेल भी होता है, और मेल और फीमेल अलग-अलग होते हैं, ठीक है, ध्यान रखना इसके बाद का। लार्वा कौन सा बनता है इसके अंदर, माइक्रोफाइलेरिया लार्वा, ठीक है, इस, इन, इसके लार्वा का नाम है माइक्रोफाइलेरिया लार्वा, जो कि एमसीक्यूज के पर्पज से कई बार एग्जाम पेपर में पूछा जाता है, तो उसको नोट डाउन करेंगे। एडल्ट फॉर्म जनरली कहाँ पर नोटिस किया जाता है इसकी एडल्ट फॉर्म को, हमारी जो लिम्फ ग्लैंड्स होती है, लिम्फ नोड्स होती हैं, या हमारा जो पूरा लिम्फेटिक सिस्टम है जिसके अंदर आप जनरली पाया जाता है, लिम्फ ग्लैंड्स पाई जाती हैं, लिम्फ नोड्स पाए जाते हैं, लिम्फ वेसल्स पाई जाती हैं, उसी के अंदर इसका एडल्ट फॉर्म पाया जाता है, राइट। लाइफ साइकिल के अंदर बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अब नोट कीजिए इसके कुछ important point. Wuchereria bancrofti is a filarial nematode. जैसा कि मैंने आपको कहा कि ये फाइलम निमेटोडा के अंदर आता है, तो इसे हम जनरली निमेटोड के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये एक निमेटोड है that causes Wuchereriasis and filariasis. ये जो डिजीज कोज करता है उसे हम कहते हैं वाउचेरिएसिस या फाइलेरिएसिस, और कॉमनली इसे हम एलिफेंटियासिस के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि एलिफेंटियासिस के नाम से इसलिए जानते हैं, एलिफेंटियासिस को हिंदी में कहा जाता है हाथी के जैसा पाँव, हाथी पाँव। दोस्तों जनरली जब ये इन्फेक्शन कोज करता है तो हमारे जो इप-, अ, जैसे लेग हो गया या फिर स्क्रोटम हो गया, जो हमारे टेस्टिस होंगे मेल बॉडी के अंदर या फीमेल बॉडी के अंदर जो मेमोरी ग्लैंड्स होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ जाती है। वो मैं आपको बताऊंगा कि क्यों आती है इतनी ज़्यादा स्वेलिंग। उस स्वेलिंग की वजह से जो हमारे पैर हैं या मेल या फीमेल बॉडी का जो पैर है वो एकदम बहुत ही बड़े हो जाते हैं, हाथी के समान दिखाई देते हैं। तो इसलिए इसे हम कहा जाता है इस डिजीज़ को एलिफेंटियासिस। ठीक है, ये ह्यूमन बीइंग के अंदर बहुत ही क्रूप, काफ़ी ज़्यादा अगली पैर दिखने लग जाता है। इसके बाद नंबर सेकंड पॉइंट आप नोट करेंगे, the name of worm is given Wuchereria bancrofti. इसका नाम किसने दिया? ये जो Wuchereria bancrofti, इसका नाम किसने दिया था? तो दो साइंटिस्ट, एक, एक का नाम है वाउचेर एंड दूसरे का नाम है बैंक्रॉफ्ट। इन्होंने who made the considerable contribution in studying disease cause the worm, इन्होंने, इन दोनों ने इसके ऊपर स्टडी किया था। किसी ने इसकी डिस्कवरी की थी, किसी ने इसकी खोज की थी और किसी ने इसके लाइफ साइकिल को डिस्कवर किया। इसी के बेस पर इसका नाम रखा गया है, इसके जीनस का नाम वाउचेरिया और स्पीसीज का नाम है बैंक्रॉफ्टाई, राइट। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने नोट किए। इसके बाद अब हम बात करते हैं इसके जियोग्राफिक डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, यानी ये कहाँ कहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, पूरे वर्ल्ड में कहाँ कहाँ पर ये डिजीज कॉज कर रहा है। तो देखिए, Wuchereria bancrofti is a largely confined to the tropical and sub tropical countries of the world. तो ध्यान रखना है, मेनली ऐसी ऐसी जगहें जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा थोड़ी गर्मी हो वहाँ पर, ठीक है, यानी कि ऐसी जगह जहाँ ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में, चाहे उसके अंदर जितने भी कंट्रीज आती हैं वहाँ पर ये डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। सिंपली यहाँ पर आप ये नहीं कह सकते कि किसी पर्टिकुलर एरिया में पाया जा रहा है, आप कहेंगे पूरे वर्ल्ड में इसका डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, world wide in distribution show करता है। क्यों? क्योंकि ऐसी जगह जहाँ पर ट्रॉपिकल रीजन है, सब ट्रॉपिकल रीजन है, वहाँ पर ये कॉमनली पाया जाता है, ठीक है। जिसके अंदर कौन कौन से आते हैं, it occurs in India, West Indies, South, uh, South China and Japan, Pacific Islands, West and Central Africa and uh, and South America. तो मतलब ये एक ऐसे रीजन है जहाँ पर ये कॉमनली पाया जाता है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मेल और फीमेल बॉडी। ये है फीमेल बॉडी जो कि आपको बहुत बड़ी दिखाई पड़ रही है मेल के कंपैरिजन में। ये इसका माउथ है, ये इसका फेरिंग्स है, ये इसका इसोफेगस है और ये यहाँ पर आपको दिखाई देगी इसकी नर्व रिंग, ये इसका गोनोफोर, ये इंटेस्टाइन, ओवरी, यूटेरस। लगभग सेम ही होती है इनकी बॉडी, लेकिन बस साइज में थोड़ा डिफरेंस होता है और थोड़ा स्ट्रक्चर में पीछे से आप देखेंगे ये हुक लाइक है मेल बॉडी, यहाँ पर हुक लाइक ऐसा नहीं होता है। दूसरा पॉइंट इसमें आप देखेंगे इसमें ओवरी है तो उसमें यहाँ पर टेस्टिस प्रेजेंट रहते हैं। उसके बाद ये है इसका लार्वा, राइट, वाउचेरिया का ये है लार्वा। अभी इसके बारे में हम इसके जनरल कैरेक्टर्स को भी स्टडी करेंगे। सबसे पहले आप इसको फटाफट नोट कीजिए।
सो गाइज अब हम डिस्कस करेंगे Wuchereria bancrofti के एडल्ट फॉर्म के जनरल फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है फीमेल एडल्ट बॉडी का डायग्राम, ये है मेल एडल्ट बॉडी का डायग्राम। तो डायग्राम की मदद से आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं। आइए देखते हैं इसके जनरल फीचर्स एडल्ट फॉर्म के। देखिए एडल्ट फॉर्म के अंदर यहाँ पर दोनों मेल और फीमेल दोनों के कैरेक्टर्स मिक्स हैं, इसको आप अच्छे से याद कर सकते हैं। दोनों के रेस्पेक्ट में ये पॉइंट लिखे हुए हैं। फर्स्ट पॉइंट में लिखा गया है इनकी बॉडी के रेस्पेक्ट में कि इनकी जो बॉडी होती है these are long hair like, एकदम बाल के समान, या आप कह सकते हैं thread like, transparent translucent thread like worms होते हैं। Number second point, these are cylindrical, इनकी बॉडी आप देखेंगे तो एकदम सिलिंड्रिकल होती है in shape, with both ends are tapering, दोनों एंड्स थोड़ा पॉइंटेड होते हैं और टेपरिंग है, राइट। उसके बाद देखेंगे आप number third point, sexes are separate, क्योंकि मेल और फीमेल बॉडी अलग अलग है। मेल बॉडी के अंदर मेल सेक्स ऑर्गन है, फीमेल बॉडी के अंदर फीमेल सेक्स ऑर्गन है। मेल और फीमेल बॉडी इसलिए दोनों दोनों अलग है, सेपरेट है, विद डिस्टिंक्ट सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म। और डायमॉर्फिज्म शो, शो कर रहे हैं, लैंगिक द्विरूपता शो कर रहे हैं। दैट मीन्स कि मेल और फीमेल बॉडी को आसानी से आप देखकर पहचान सकते हैं कि कौन सा मेल है और कौन सा फीमेल है। उसके बाद, उसके बाद पॉइंट आता है इसके साइज से रिलेटेड। द फीमेल बॉडी जो होती है वो लार्जर होती है देन मेल, यानी फीमेल बॉडी लगभग 60 से 100 मिलीमीटर इसका लेंथ होता है। और अगर हम बात करें इसके मेल बॉडी के बारे में तो मेल एडल्ट बॉडी का जो लेंथ होगा लगभग 40 मिलीमीटर का होता है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है the posterior end of the female worm. अगर आप फीमेल वर्म का पोस्टीरियर एंड देखें, देखो एंटीरियर मतलब होता है आगे, पोस्टीरियर मतलब पीछे, तो पोस्टीरियर एंड अगर आप ध्यान से देखें तो वो थोड़ा नैरो होता है, ठीक है, और पॉइंटेड होता है, राइट, नुकीला। दैट बियर्स एनस, जिसमें एनस प्रेजेंट होगा। वाइल अगर आप मेल के, मेल का अगर आप देखें तो while male is curved, male का थोड़ा कर्व्ड होता है, हुक के समान होता है, ठीक है। इससे आप आसानी से पहचान सकते हैं कि कौन सा मेल है और कौन सा फीमेल है। Vertically and contain numerous of the genital papillae two, यहाँ पर इस जगह पर जेनिटल पेपली होते हैं जिनकी संख्या 2 होती है, ठीक है। तो ये है मेल और फीमेल बॉडी में डिफरेंस, ये फीमेल बॉडी है और ये मेल बॉडी। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है females, males and females remain coiled together. दोस्तों जहाँ पर ये जो है हमारी जो लिम्फेटिक सिस्टम होता है, लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर जैसे हमारी लिम्फेटिक वेसल्स जो होती हैं उनके अंदर ये कोइल्ड फॉर्म में पाए जाते हैं, आपस में लिपटे हुए पाए जाते हैं कोइल्ड फॉर्म में, right. The head end is slightly enlarged, अगर आप इसके हेड वाला पार्ट देखें, इसके हेड के एंड वाला पार्ट वो थोड़ा एनलार्ज होता है और इसका जो माउथ अपर्चर जो होता है वो बिल्कुल सिंपल है और विदाउट लिप्स। ये जो इसका माउथ अपर्चर होता है, जो छिद्र होता है, वो बिल्कुल सिंपल होता है और इसमें लिप्स नहीं होते, यानी विदाउट लिप्स होता है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, the female worm is viviparous and directly liberates the sheathed microfilariae into the lymph. यानी ये जो फीमेल बॉडी होती है, जो फीमेल एडल्ट बॉडी है Wuchereria की, ये डायरेक्टली बच्चे देती है, यानी कुछ तो ऐसे होते हैं जो एग देते हैं, यानी कि वो ओवोपेरस होते हैं। कुछ ये जो है डायरेक्ट वीवीपेरस है, दैट मीन्स ये डायरेक्टली बच्चे देती है। और कहाँ पर देती है? ये जो है हमारे जो लिम्फ होता है वहीं पर ये बच्चे देती है, और जिसे हम बोलते हैं माइक्रोफिलेरी, राइट। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आप नोट करेंगे, the adult worm live for many years, probably ten to fifteen years और मोर। ये जो मेल और फीमेल बॉडी है लगभग 10 से 15 साल तक इनका जीवन काल होता है या इससे ज़्यादा भी हो सकता है, right. The females are usually more in number than males. अगर आप ध्यान से नोट डाउन करेंगे जहाँ पर भी जिन टिश्यूज़ के अंदर भी ये पाई जा रही हैं तो वहाँ पर आपको दिखाई देंगे फीमेल्स की संख्या ज़्यादा है मेल के कंपैरिजन में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे इनके मेल और फीमेल बॉडी के रेस्पेक्ट में। अब हम डिस्कस करेंगे इसके माइक्रोफिलेरी जो लार्वा है उसके बारे में। सो गाइज, अब हम डिस्कस करेंगे Wuchereria के लार्वा के बारे में। इसके लार्वा को हम बोलते हैं माइक्रोफाइलेरिया, जिसका डायग्राम आप यहाँ से देख सकते हैं। ये इसका एंटीरियर एंड है, एंटीरियर यानी आगे वाला भाग, और ये इसका पोस्टीरियर एंड है यानी इसके पीछे वाला भाग, ठीक है। आगे वाले भाग में ओरल स्टाइल होता है, जस्ट नीचे आएंगे आप ब्लैडर होता है, ब्लैडर से जस्ट नीचे नेफ्रिडियोफोर, और ये जो आपको दिखाई दे रही है ग्रीन ग्रीन में जिसे मैंने डॉट डॉट में बनाया हुआ है, ये है सोमेटिक सेल्स। तो सोमेटिक सेल्स जो होती हैं वो एंटीरियर एंड से आपको दिखाई देगा, पोस्टीरियर एंड तक होती हैं। उसके बाद फोर लार्ज सेल्स दिखाई देगा और ये एनएस होता है। इसकी जो बॉडी होती है वो तीन चार मोटी थिक लेयर से कवर्ड होती है, जो कि, और ये जो लेयर है इसकी बॉडी को प्रोटेक्शन करती है, इसकी सुरक्षा करती है, ठीक है। ये क्यूटिकुलर बॉडी शीथ होती है जो इसको प्रोटेक्शन का काम करती है। इस लार्वा का नाम है माइक्रोफाइलेरिया लार्वा, जो कि Wuchereria का फर्स्ट स्टेज का लार्वा होता है। ध्यान रखना एमसीक्यूज के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, point will be noted because MCQs में कई बार ये पूछा जाता है माइक्रोफाइलेरिया लार्वा है ये किस स्टेज का लार्वा है, तो ये फर्स्ट स्टेज वाला लार्वा है, क्योंकि इसकी लाइफ साइकिल के अंदर थ्री लार्वल स्टेजेस आते हैं और ये जो फर्स्ट माइक्रोफाइलेरिया लार्वा यही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और जो एल थ्री यानी कि थर्ड जो लार्वल स्टेज है वो इन्फेक्टिव होता है, वो जो है मॉस्किटो में होता है। जैसे ही मॉस्किटो ब्लड को सक करेगा वो एल थ्री लार्वा हमारी बॉडी के अंदर इंजेक्ट हो जाएगा। अब वो धीरे धीरे मतलब वहाँ से न्यूट्रिशन लेगा हमारी बॉडी से, ब्लड सेल से, और धीरे धीरे वो एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आई थिंक आपको लाइफ साइकिल का आइडिया लग रहा होगा। तो आइए देखते हैं इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स माइक्रोफाइलेरिया लार्वा के, और पॉइंट को आप नोट डाउन करते रहें। The first stage larva is called microfilaria. ध्यान रखना है पहला जो लार्वा है इसका फर्स्ट स्टेज वह है माइक्रोफाइलेरिया। दे आर कलरलेस, ये कलरलेस होता है, ट्रांसपेरेंट बॉडी होती है इसकी। इसका जो एंटीरियर एंड है वो ब्लंट, ब्लंट होता है और पीछे वाला जो भाग है वो पॉइंटेड होता है, नुकीला होता है, राइट। सेकंड पॉइंट आप नोट डाउन करेंगे, they are very active and can move forward and backward within the sheath. ये सीथ के अंदर इतना ज़्यादा एक्टिव होता है कि ये फॉरवर्ड टू बैकवर्ड मूवमेंट करता रहता है, ठीक है। थर्ड पॉइंट आप नोट डाउन करेंगे, they are microscopic and measure about 250 to 300 micrometer.
in length and six, uh, six to ten micrometer in thickness. दोस्तों ये जो लार्वा है ये माइक्रोस्कोपिक है, दैट मीन्स विदाउट माइक्रोस्कोप के आप इसको नहीं देख सकते, नेकेड आइज से बिल्कुल भी आप नहीं देख सकते। एंड मेजर अबाउट इसकी लेंथ अगर हम बात करें तो लगभग 250 से 300 माइक्रोमीटर इसकी लेंथ होती है, लंबाई होती है, और लगभग 6 से 10 माइक्रोमीटर इसकी थिकनेस यानी मोटाई होती है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आप नोट डाउन करेंगे, its body is covered with hyaline sheath. इसकी जो बॉडी होती है, जैसा कि मैंने आपको कहा डायग्राम में भी आप देख सकते हैं, एक मजबूत लेयर से कवर्ड रहती है, जिसे हम, जो कि इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। इसे हम बोलते हैं हाइलिन सिथ, राइट, जो कि 2-3 लेयर होता है। सोमेटिक सेल्स और न्यूक्लियाई अपीयर, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उसमें सोमेटिक सेल्स और न्यूक्लियाई दिखाई देंगे, granules in the central axis पर ग्रेन्यूल्स दिखाई देंगे of the body. Extend from head to tail except, यानी कि हेड से लेकर के टेल तक ये एक्सटेंड करते हैं सोमेटिक सेल्स वगैरह। उसके बाद यहाँ पीछे के भाग में आप देखेंगे 5% terminal at, at the tip. उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आप नोट डाउन करेंगे, they do not undergo further development in the human body. ये जो फर्स्ट स्टेज वाला लार्वा है इसका डेवलपमेंट अब ह्यूमन बॉडी के अंदर नहीं होता है, ध्यान रखना है, ठीक है। अब ये तलाश करेगा कि नेक्स्ट इसका जो होस्ट है वो मॉस्किटो है, वो आए और इसको ले जाए। तो वो कैसे ले जाएगा अभी मैं आपको जस्ट बताऊंगा लाइफ साइकिल के अंदर, ठीक है। तो ये आगे इसका डेवलपमेंट नहीं होता, अब ये नेक्स्ट होस्ट की तलाश करेगा जो कि है मॉस्किटो। अब ये मॉस्किटो एडीज हो सकता है, एनाफ्लीज हो सकता है, राइट। इसके बाद देयर लाइफ स्पेन, अगर इसकी लाइफ साइकिल की बात करें, अगर इस लार्वा की कि ये ह्यूमन बॉडी के अंदर कितने दिन तक रह सकता है, क्योंकि हमारे माइंड में क्वेश्चन उठ सकता है कि अगर सपोज जो पेशेंट है जिसकी बॉडी के अंदर ये लार्वा बन चुका है, अगर वो किसी मच्छर के या किसी भी मॉस्किटो के कॉन्टैक्ट में ना आए, किसी फीमेल मॉस्किटो के कॉन्टैक्ट में आए ही ना, वो मच्छरदानी लगाकर सोए, तो क्या होगा? अगर 70 दिन तक अगर नहीं आया तो वो इसी के अंदर इसकी डेथ हो जाएगी, उसकी बॉडी के अंदर ही, राइट। और ऐसा होता ही है बेसिकली जब उनकी डेथ हो जाती है ना तो बहुत सारे मतलब उसका जो स्वेलिंग जो होता है, उसकी जो वेसल्स होंगी, जो लिम्फेटिक वेसल्स होती हैं या लिम्फेटिक नोड्स होते हैं, वो सब उसी में जाकर के ये पूरी तरह से वो ब्रेक हो जाए, वहाँ से एक जाम हो जाता है, ठीक है। उसकी जो वेसल्स होती हैं वो पूरी तरह से जाम हो जाती हैं, जिसके कारण स्वेलिंग होता है और धीरे धीरे आप देख सकते हैं कि इस तरह से पैर में या स्क्रोटम सिस्टम या मेमोरी ग्लैंड से सब पूरी बहुत ज़्यादा स्वेल्स अप दिखाई जाता है और काफ़ी अगली दिखाई पड़ने लगता है, ठीक है दोस्तों। तो ये हमने देखा अभी तक के माइक्रोफाइलेरिया के जनरल फीचर्स। अब एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड एमसीक्यूज डेफिनेटली पूछे जाएंगे। स्टूडेंट यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं। इस टॉपिक का नाम है पेरियोडिसिटी ऑफ माइक्रोफाइलेरी। इसमें क्या होता है बेसिकली, देखिए ये जो लार्वा है दोस्तों, ये जिस पेशेंट के अंदर होता है, ठीक है, जैसे कोई इन्फेक्टिव पर्सन है जिसके अंदर ये लार्वा है, अब ये लार्वा जो होता है इसे तलाश है किसी नए मच्छर की, ठीक है, ताकि वो मच्छर आए। अब वो मच्छर चाहे इन्फेक्टिव हो चाहे नॉन इन्फेक्टिव हो, अगर वो नॉन इन्फेक्टिव हो तो क्या होगा, वो इन्फेक्टिव हो जाएगा इसको लेकर के। अगर नॉन अगर पहले से ही इन्फेक्टिव हुआ तो, तो कोई बात नहीं, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। यानी कि इसको तलाश है सिर्फ एक मॉस्किटो की जो आए और ब्लड जैसे ही वो सक करेगा, इसी के साथ ये लार्वा उसकी बॉडी के अंदर चला जाएगा, एंटर कर जाएगा। तो इसमें बेसिकली इसका इससे क्या रिलेशन है, पेरियोडिसिटी का क्या मतलब हुआ दोस्तों, ये जो लार्वा है ये रात के समय में ये अपनी लोकेशन चेंज करता रहता है, पेशेंट की बॉडी के अंदर ये लोकेशन चेंज करता रहता है। ये ये दिन के समय में तो लंग्स में चला जाएगा या फिर हमारी जो डीपर ब्लड वेसल्स होती हैं उनमें चला जाएगा। मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल जैसे कोई मच्छर आया और मच्छर आएगा तो वो रात के समय में ये क्यों आ जाता है, क्योंकि रात के समय में बेसिकली होता क्या है कि ये जो लार्वा है ये सुपरफिशियल ब्लड वेसल्स के अंदर आ जाएंगे, यानी कि जो स्किन के ऊपर ऊपर जो ब्लड वेसल्स होती है वहाँ पर आ जाते हैं ये, ताकि कोई मच्छर आए और तुरंत जैसे ही वो ब्लड सक करे और ये लेकर चला जाए। लेकिन दिन के समय में अपनी लोकेशन चेंज कर देते हैं, ये डीपर ब्लड वेसल्स यानी कि हमारे या तो लंग्स में चले जाएंगे या बहुत ही अंदर चले जाएंगे, यानी कि वहाँ पर ये पूरी तरह से बाहर वाले स्किन के, पा, के पास प्रेजेंट नहीं होंगे, क्योंकि उस समय इसे पता है कि भाई मच्छर वगैरह इस समय दिन में काटेंगे नहीं और ये ना ही मच्छर के कांटेक्ट में आएगा। लेकिन रात के समय में इन्हें पता होता है ये कि हमें अब बाहर आना है, क्योंकि इसे तलाश होती है किसी मच्छर की, किसी मॉस्किटो की। तो ये जो ये सुपरफिशियल ब्लड वेसल्स यानी जो स्किन के पास हो, जैसे ये मेरा हाथ आप देख रहे हैं, जस्ट यहीं पर स्किन के पास पास वाले जो ब्लड वेसल्स हैं वहाँ पर पहुँच जाएगा। जैसे ही कोई मॉस्किटो आएगा और जैसे ही वो ब्लड सक करने की कोशिश करेगा, उसी के साथ ये भी चला जाएगा उसके बॉडी के अंदर। अभी मैं उसका लाइफ साइकिल आपको दिखाऊंगा, आप आसानी से इसको अच्छे से समझ जाएंगे। इसको आप फटाफट नोट कीजिए। सो फ्रेंड्स, Wuchereria bancrofti के Body Structure को डिस्कस करने के बाद अब हम डिस्कस करेंगे Wuchereria bancrofti के लाइफ साइकिल के बारे में। इसके जो लाइफ साइकिल है वो एग्जाम पेपर में कई बार साढ़े सात नंबर या दस नंबर में क्वेश्चन में पूछी जाती है और कई बार इसकी आउटलाइन ही पाँच नंबर में पूछ लिया जाता है। तो आउटलाइन अगर आपसे पूछा जाए तो साथ में आप डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन भी कर सकते हैं। लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे थ्योरेटिकली में तब पूछा जाता है जब आपके एग्जाम पेपर जो है थ्योरेटिकल बेस हो। कई बार कई सारे ऐसे यूनिवर्सिटीज़, कई सारे ऐसे कॉलेज है जहाँ पर एमसीक्यूज बेस पर भी होता है, तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि इसकी लाइफ साइकिल के एक एक स्टेज को आपको अच्छे से याद रखना होगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने के लिए अगर आपका थ्योरेटिकल बेस है तो आपको एक्सप्लेन करने के लिए कुछ पॉइंट्स तो ऐसे हैं जो कि आपको याद रखने होंगे, कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो आप इसकी लाइफ साइकिल को अंडरस्टैंड करके ही लिख सकते हैं। यानी कि आपको इसकी लाइफ साइकिल को अच्छे से समझना होगा कि कहाँ कहाँ से कैसे मोड ऑफ ट्रांसमिशन हो रहा है, कैसे कौन सी इसकी इन्फेक्टिव स्टेज है। उसके बाद आप इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको याद रखनी होंगी, जो कि मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। और वही चीज़ें एमसीक्यूज़ बेस के जितने भी ऐसे कॉलेज है जहाँ पर एमसीक्यूज़ बेस पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनके लिए भी ये पॉइंट ऐसे हैं जो कि उन्हें याद रखने होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट आपको नोट डाउन करना है, Wuchereria bancrofti एक डाइजेनेटिक पैरासाइट है, यानी अपनी लाइफ साइकिल को दो होस्ट में कंप्लीट करता है, मैन एंड मॉस्किटो। ये जो मैन है ये एक डेफिनेटिव होस्ट है, यानी कि इसकी जगह कोई नहीं ले सकता। जबकि ये जो इंटरमीडिएट होस्ट है मॉस्किटो, इसमें आता है फीमेल मॉस्किटो। तो ध्यान रखना है आपको एक पॉइंट और भी कि मॉस्किटो में जो होती है वो फीमेल मॉस्किटो ही पार्टिसिपेट करती है। तो फीमेल मॉस्किटो के जो जीनस है जैसे क्यूलेक्स, एडीज, एनाफ्लीज, ये तीनों जीनस इसमें से कोई से भी जीनस पार्टिसिपेट करते हैं, राइट। तीसरा पॉइंट है इन्फेक्टिव फॉर्म। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसका इन्फेक्टिव फॉर्म कौन सा है, एमसीक्यूज पर्पस से भी और थियोरेटिकल पर्पस से भी ये नोट डाउन करने लायक पॉइंट है, तो आपको इसको नोट डाउन करना है। देखिए, actively motile third stage filariform larva, ये जो फाइलेरी फॉर्म लार्वा है वही जो है इसका इन्फेक्टिव फॉर्म होता है मैन के लिए। कैसे देखिए मैं आपको बताता हूँ। जैसे ही कोई मॉस्किटो आता है, मॉस्किटो को नहीं पता है कि उसकी बॉडी के अंदर कोई निमेटोड है, उसे इतना पता है कि बस मुझे जाना है और ब्लड सक करना है, ठीक है, ब्लड को चूसना है। तो वो जैसे ही जाएगा और बाइट करेगा ह्यूमन को, तो उसके जो माउथ है, जो उसका लेबियल पार्ट है या प्रोबोसिस है, उसी के अंदर वो निमेटोड होता है। और वो जो निमेटोड है वो उसका जो फाइलेरी फॉर्म लार्वा है उसकी थर्ड स्टेज होती है, राइट। वो थर्ड स्टेज या थर्ड स्टेज जैसे ही वो एंटर करेगी उसकी ब्लड के अंदर या उसकी वेसल्स के अंदर, जो उसकी लिम्फेटिक वेसल्स है उनके अंदर, वहाँ पर जाकर के अब ये पूरी तरह से इन्फेक्टिव फॉर्म जैसे उसके अंदर बॉडी के अंदर ट्रांसमिट हो गया ह्यूमन के, अब वहाँ पर पहुँचने के बाद वो नरिशमेंट करेगी, यानी कि वहाँ पर न्यूट्रिशन लेकर के वो एडल्ट फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। अभी जस्ट मैं उसको लाइफ साइकिल को समझाऊंगा, तो ध्यान रखना है एल थ्री स्टेज यानी कि थर्ड स्टेज जो होता है फाइलेरी फॉर्म लार्वा का, वही ह्यूमन के लिए इन्फेक्टिव होता है, ठीक है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आखिर ट्रांसमिशन हमारी बॉडी के अंदर कैसे होता है इस लार्वा का। Human get the infection by the bite of mosquito carrying a filariform larva, यानी जो फीमेल मॉस्किटो होती है जिसके माउथ के अंदर ये जो फाइलेरी फॉर्म लार्वा है इसकी थर्ड स्टेज होती है, जैसे ये बाइट करेगी ब्लड सक करने के लिए, वो उसका ट्रांसमिशन लार्वा का हमारी बॉडी के अंदर हो जाता है। कॉपुलेशन, कॉपुलेशन कहाँ पर होता है? देखिए हमारी जो लिम्फेटिक सिस्टम है जिसके अंदर आप कह सकते हैं लिम्फेटिक वेसल्स आती है, लिम्फेटिक फ्लूइड आता है, लिम्फेटिक ग्लैंड्स आती हैं। देखिए जैसे ही वहाँ पर एडल्ट फॉर्म पहुँचता है, अब एडल्ट में मेल भी हो सकता है फीमेल भी हो सकता है, जैसे कि हमने डायग्राम में देखा था। अब ये मेल और फीमेल आपस में करते हैं कॉपुलेशन, यानी सिंपली हम कहें मैटिंग या रिप्रोडक्शन भी आप कह सकते हैं। अब ये जैसे मैटिंग करेंगे, रिप्रोडक्शन करेंगे, तब इनसे जो लार्वा बनेगा, जो फीमेल है उनसे काफ़ी सारे लार्वा बनते हैं। लार्वा का वो होता है एल वन स्टेज, यानी कि फर्स्ट स्टेज होता है, जिसे हम बोलते हैं माइक्रोफिलेरी, जिसकी स्ट्रक्चर भी मैंने आपको जस्ट दिखाया था। अब ये जो माइक्रोफिलेरी लार्वा है इसको दोबारा से अब ये बॉडी किस, अब इसको तलाश रहती है किसी मॉस्किटो की। अब वो कोई भी जीनस हो, क्यूलेक्स, एडीज या एनाफ्लीज की कोई भी फीमेल मॉस्किटो होगी ये क्या करेगी, जैसे ही ब्लड सक करने के लिए उसको बाइट करेगी, अब ये जो एल वन स्टेज वाला लार्वा है ये एंटर कर जाएगा मॉस्किटो के अंदर, ठीक। अब ये क्या होगा, अब मैं आपको लाइफ साइकिल समझा देता हूँ, ठीक है, दोबारा से देखिए। फर्स्ट स्टेज में क्या होता है, पहली stage mosquito take a blood to meal. देखिए मॉस्किटो क्या करता है, वो ब्लड को लेने के लिए आता है, जिसके अंदर एल थ्री लार्वा एंटर कर जाता है हमारी स्किन के अंदर, ठीक है। हमारी जो स्किन है वो अपर पार्ट होता है एपिडर्मिस, और नीचे वाला जो होता है वो होता है डर्मिस। डर्मिस के अंदर जो है हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं, लिम्फेटिक वेसल्स होती हैं, तो लिम्फेटिक वेसल्स के अंदर पहुंच जाता है इसका, यहाँ पर हमारा जो एल थ्री लार्वल स्टेज है माइक्रोफिलेरी का वो पहुंच जाएगा। अब ये वहाँ पर मेटामॉर्फोसिस करेगा, यानी मोल्टिंग स्टेज होगा वहाँ पर। मोल्टिंग होने के बाद अब ये एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, नरिशमेंट लेगा वहाँ पे और ये एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। एडल्ट में मैंने आपको कहा मेल और फीमेल भी होते हैं, और जनरली हमने देखा कि फीमेल की संख्या ज़्यादा होती है। अब ये जो मेल और फीमेल हैं ये अगर आप एक साथ हुए तो ये तुरंत करेंगे क्या, मेटिंग, ये करेंगे रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन करने के बाद अब यहाँ पर ये प्रोड्यूस करते हैं माइक्रोफिलेरी लार्वा, जो कि चारों तरफ से एक प्रोटेक्टेड लेयर से घिरे रहते हैं, ठीक है। Adult produce a sheathed microfilariae that migrate into the lymph and blood channels. ये जो है हमारी लिम्फ से ब्लड चैनल्स के अंदर एंटर करेगा, यानी हमारी जो ब्लड है, ब्लड वेसल्स, उनके अंदर एंटर कर जाएगा। ब्लड वेसल्स के अंदर एंटर करेगा। अब चूंकि आपको पता है कि मच्छर जो होता है वो ब्लड को सक करने के लिए जैसे ही आएगा तो ब्लड, ब्लड वेसल्स के अंदर वो साथ में ये लार्वा एल वन स्टेज इसको हम कहेंगे, ये पहुंच जाएगा मॉस्किटो के अंदर। अब मॉस्किटो जैसे ही ब्लड को टेक करेगा यहाँ से, अब फिर दोबारा से मॉस्किटो के अंदर अब चलेगी यहाँ पर मेटामॉर्फोसिस, क्योंकि एल वन स्टेज वाला जो माइक्रोफिलेरी लार्वा है ये मॉस्किटो के बॉडी के अंदर आ जाता है। अब ये उसकी माउथ से स्टमक तक जाएगा, ठीक है। Microfilariae larva and penetrate mosquito midgut and and migrate to the thoracic muscles, thoracic muscles तक वहाँ पर पहुँच जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पर मैंने आपको कहा एल वन स्टेज से लेकर एल थ्री स्टेज, यानी इसमें तीन स्टेजेस आती हैं जिनके बीच सिंपली होगा क्या, यहाँ पर मेटामॉर्फोसिस होता है। आप ये मत समझना कि कोई अलग अलग लार्वा है, लार्वा से वही है, बस उसमें क्या हो रहा है, चेंजेस हो रहे हैं उसमें, ठीक है, चेंज हो रहे हैं, पहले प्री चेंज फिर पोस्ट चेंज, इस तरह से चेंज होकर के वो कन्वर्ट हो जाता है एल थ्री लार्वा स्टेज में, जो कि एक इन्फेक्टिव फॉर्म होता है। एल थ्री लार्वा स्टेज, अब उसको पता है कि भाई अब मुझे तलाश है एक ह्यूमन की, ठीक है, जो कि अब जैसे ही मच्छर काटेगा तो मैं उसके अंदर एंटर कर जाऊंगा, इसी को पता है इस लार्वा को। तो ये कहाँ पर आ जाएगा, ये डायरेक्टली पहुंच जाएगा उसके लेबियल वाले पार्ट में, थ्योरेसिक पार्ट में, यानी सिंपली मैं कहूँ कि उसके माउथ के पास आ जाएगा जहाँ से वो ब्लड सक करने जाएगा। अब जैसे ही मॉस्किटो दूसरे किसी ऐसे इंसान जो कि इन्फेक्टिव है या नॉन इन्फेक्टिव, वो जैसे ही उसका ब्लड सक करने जाएगा, ये जो एल थ्री स्टेज वाला लार्वा है उसकी बॉडी के अंदर एंटर कर जाएगा, ठीक है, migrate to the head mosquito proboscis, और ये एंटर कर जाएगा। अब देखिए लाइफ साइकिल तो आई थिंक आपको इतना समझ में आ गया होगा। कुछ पॉइंट ऐसे भी हैं जैसे फॉर एग्जांपल अगर मच्छर जो मॉस्किटो है वो इन्फेक्टिव नहीं है तो क्या वो इन्फेक्टिव हो सकता है जब वो ब्लड को सक करे? तो देखिए दोनों में से एक इन्फेक्टिव होना चाहिए। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप सिंपली आप देखें कॉमनली क्या होता है, मच्छर जो आते हैं वो सिर्फ ब्लड सक करने आते हैं, उनको इससे मतलब नहीं है कि मेरी बॉडी, उन्हें खुद भी नहीं पता है कि मेरी बॉडी के अंदर कोई निमेटोड है, कोई जानवर है जिसकी वजह से ह्यूमन को बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। उन्हें सिर्फ उन्हें ब्लड सक करने से मतलब होता है, ठीक है। अब जैसे वो नॉन इन्फेक्टिव है और ह्यूमन भी नॉन इन्फेक्टिव है, तो यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। लेकिन अगर या तो ह्यूमन इन्फेक्टिव है इस लार्वा से, या Wuchereria bancrofti के किसी भी स्टेट से, या फिर मॉस्किटो, तब यहाँ पर ट्रांसमिशन हो जाएगा। यानी कि दोनों में से एक इन्फेक्टिव होना चाहिए। अगर मच्छर स्वस्थ है पूरी तरह से, यानी कि वो नॉन इन्फेक्टिव है, अब जैसे ही वो किसी इन्फेक्टिव पर्सन के पास गया तो एल वन स्टेज उसकी बॉडी के अंदर एंटर कर जाएगा लार्वा का। तो अब इसके अंदर जैसे ही फिर दोबारा से जैसे ही मच्छर इन्फेक्टिव होगा, अब ये किसी दूसरे स्वस्थ व्यक्ति को जाकर बाइट करेगा तो उसकी बॉडी के अंदर एल थ्री स्टेज वाला लार्वा एंटर कर जाएगा। समझ रहे हो? तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। अगर आप इससे बचना चाहते हैं तो आपको मच्छरों से बचना होगा, और मच्छरों से बचने के लिए सबसे जो बेस्ट तरीका है वो है मच्छरदानी, ठीक है दोस्तों। अब मैं यहाँ पर हमने इतना कुछ देख लिया है इसके लाइफ साइकिल को, तो अब हम देखते हैं इसके सिम्टम्स। जो Elephantiasis disease है या Wuchereriasis disease है, उसका सिम्टम्स क्या है, कैसे पता चलेगा कि भाई हमारी बॉडी के अंदर ये रोग हो चुका है, डिजीज़ हो चुका है। देखिए, ये जो एडल्ट पैरासाइट होते हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, अब ये चाहे डेड अवस्था में हो, डेड स्टेज में हो जाए या लिविंग स्टेज में हो जाए, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया था कि ये अपनी वहाँ कई सारे ऐसे एडल्ट होते हैं जो हमारी बॉडी के अंदर ही डेथ हो जाती है जिनकी, ठीक है। डेथ हो जाने से क्या होगा, हमारी जो ब्लड वेसल्स होंगी वो जाम हो जाएंगी, ब्लॉक हो जाएंगी वे, और वहीं पर स्वेलिंग होना स्टार्ट हो जाते हैं। और इस स्वेलिंग से हमारे जो पैर होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्वेलिंग होने से वो अगली दिखने लग जाते हैं, फूल जाते हैं पूरी तरह से। और इसलिए इसे कहा गया है अगर हमारे पैरों में इस तरह की डिजीज़ होती है तो हाथी पाँव, यानी कि हाथी के जैसे पाँव बन जाते हैं, पैर बन जाते हैं मोटे मोटे एकदम, स्वेलिंग होने की वजह से। तो इसलिए इसको कहा जाता है एलिफेंटियासिस, राइट। तो यानी कि इसकी दोनों की दोनों स्टेज, चाहे वो मरा मर जाए, चाहे डेड हो जाए, चाहे वो लिविंग रहे, दोनों ही स्टेज हमारे लिए खतरनाक है, दोनों ही डिजीज कोज करने में सक्षम है, ठीक है। उसके बाद दूसरा पॉइंट, इचिंग बहुत ज़्यादा होती है, खुजली बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो ये दूसरा सिम्टम्स है जिससे कि हमें पता चल जाएगा कि भाई इचिंग इतनी ज़्यादा क्यों हो रही है, खुजली क्यों हो रही है। वैसे नॉर्मली भी आप देखें मच्छर ब-, मच्छर जैसे ही काटता है तो हमें पता चल जाता है, तो भी इचिंग होती है। तो बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है कि आपकी बॉडी के अंदर एंटर कर चुका है वाउचेरिया, ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपको उससे बचना है हर हाल में हमें किसी भी तरह से, क्योंकि अगर वो ब्लड भी सक कर रहा है तो हो सकता है कि, क्योंकि मच्छर के अंदर ज़रूरी नहीं कि सिर्फ यही हो, प्लाज्मोडियम भी आपने पढ़ा होगा वो भी होता है। तो मतलब कई तरह के प्रोटोजोआ या कई तरह के निमेटोड्स होते हैं, इसलिए हमें मच्छरों से बचना चाहिए। सिर्फ वो हमारा ब्लड ही सक नहीं करते हैं। उसके बाद तीसरा जो पॉइंट है, ये जो वाउचेरिया होता है, ये हमारी बॉडी के अंदर जितना भी हार्मफुल मेटाबॉलिक प्रोडक्ट्स होते हैं ये उनको इकट्ठा कर देता है, ठीक है, जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है, हार्मफुल होता है, ठीक है। चौथा पॉइंट, फीवर होगा, स्वेलिंग होगी, हमारे जो लिम्फ वेसल्स है वो ब्लॉक हो जाएंगी तो भी हमें प्रॉब्लम है। इसके बाद इसी स्टेज को कहा जाता है एलिफेंटियासिस, राइट। ट्रीटमेंट क्या है, यानी कि हम इससे कैसे बच सकते हैं। सबसे पहला जो बचने का तरीका वो है इससे आप प्रोटेक्शन करें, यानी कि अभी जब तक आप स्वस्थ, पूरी तरह से स्वस्थ हैं तो आपको ज़रूरत ही नहीं कि किसी भी तरीके से आपको ट्रांसमिशन नहीं होने देना है। तो आप मच्छरों से बचें, क्योंकि आपको पता है कि भाई जो इसका फर्स्ट स्टेज है या फर्स्ट होस्ट है वो इसका मच्छर ही है। वैसे तो हम ये नहीं कह सकते कि कौन सा फर्स्ट है कौन सा सेकंड है, अगर लॉजिकली देखा जाए, क्योंकि एक लाइफ साइकिल है जो चल रही है, राइट। सो गाइज फाइनली अब हम बात करेंगे वाउचेरिया की वजह से जो डिजीज़ कोज होता है एलिफेंटियासिस या वाउचेरियासिस, उसे उसका ट्रीटमेंट क्या है, क्या उसका उपचार पॉसिबल है या नहीं है। तो दोस्तों इसका जो प्रॉपर इफेक्टिव उपचार या ट्रीटमेंट अभी तक पॉसिबल नहीं हो पाया है, यानी कि ऐसी कोई मेडिसिन नहीं बनी है जिससे कि इसका ट्रीटमेंट किया जा सके, डायरेक्ट ट्रीटमेंट जिसे लेने के बाद जो रोगी है, पेशेंट है, वो ठीक हो जाए। लेकिन फिर भी इसकी जो एडल्ट फॉर्म है या इसकी लार्वल फॉर्म है या इसकी जो इन्फेक्टिव फॉर्म है उसको किल करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप की मेडिसिन दी जाती है, या जितने भी कैरियर मॉस्किटोज होते हैं जिनके अंदर एल थ्री लार्वा जो स्टेज पाई जाती है उनको किल करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप की जो मेडिसिन है वो बनाई जाती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल इसकी जो एडल्ट फॉर्म है, मेल या फीमेल जो हमारी बॉडी के अंदर जो एडल्ट फॉर्म होता है वाउचेरिया का, उसको किल करने के लिए आर्सेनिक की दवाइयाँ दी जाती है, आर्सेनिक से बनी दवाइयाँ। दूसरा पॉइंट, ये एमसीक्यूज़ के लिए इंपॉर्टेंट है इसलिए आपको इसको नोट डाउन करना है। दूसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है, इसका जो माइक्रोफिलेरी लार्वा है उसको किल करने के लिए मेडिसिन दी जाती है डाई मिथाइल कार्बोमोजाइन, राइट। तीसरा जो है इसकी इन्फेक्टिव फॉर्म, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जब ये एल वन स्टेज यानी कि एल वन स्टेज एंटर करता है मॉस्किटो के अंदर, वो स्टमक से लेकर फिर माउथ तक जाता है, तो माउथ तक जाते जाते उसके अंदर मेटामॉर्फोसिस होता है, फिर धीरे धीरे वो एक अलग ही लेवल की, जैसे for example L three stage में वो कन्वर्ट हो जाता है। एल थ्री इसकी इन्फेक्टिव फॉर्म होती है, तो इन्फेक्टिव फॉर्म को किल करने के लिए एक अलग टाइप की मेडिसिन दी जाती है जिसका नाम है पैरा मिलेमिनाइल फिनाइल स्टीबोनेट, राइट। तो ये मेडिसिन है जो कि एमसीक्यूज में आपसे पूछी जा सकती हैं। इसके अलावा जो ऐसे मॉस्किटोज जो कैरियर होते हैं, कैरियर किसको कहेंगे आप? कैरियर उसे कहा जाता है जिसके अंदर इन्फेक्टिव माइक्रोफिलेरी लार्वा की जो थर्ड स्टेज है जो कि ह्यूमन के लिए इन्फेक्टिव होती है वो प्रेजेंट हो, तो उसको किल करने के लिए हेट्रोजोन दिया जाता है, राइट। तो मच्छर को मार करके उसे किल करके मच्छरों से बच के आप लोग इस डिजीज़ को दूर किया जा सकता है, जो कि ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज में ही पाया जाता है। तो ये था Wuchereria bancrofti के बारे में, इसकी लाइफ साइकिल के बारे में, इसके ट्रीटमेंट के बारे में, इसके सिस्टमेटिक पोजीशन के बारे में, इसकी Body Structure के बारे में। तो अगर आपको कोई भी डाउट हो आप कमेंट के सेक्शन में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, मैं सभी कमेंट्स को पढ़ता हूँ, रीड करता हूँ, रिप्लाई भी करता हूँ। और साथ में इस तरह से हमारा जो पैरासाइटोलॉजी वाला चैप्टर है ये यूनिट खत्म हो जाता है Zoology का। अब हम बॉटनी की फर्स्ट यूनिट कंप्लीट करेंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।